एक साइकलोजिस जो सिरियल खिलर वेगरा से डील करती है वो एक स्टेंजर से मिली उससे मिलने के बाद उसके साथ डिस्टर्बिंग चीज़े होना स्टार्ट हो गया अब इस सब के पीछे कौन है या आज के हमारे मुवी नेवर टॉक्टु स्टेंजर इन 1995 की एक साइकलोज तो अंतर इस वीडियो को जरूर देखेगा अगर आपको वीड़ा चलगता है तो प्लीज लाइक और कमेंट जरूर कर दीजे अब बिना किस तरीके एक्स्प्राइशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमारी मेन क्यारेक्टर सेरा जो एक साइकलोजिस्ट ह एक सेरियल किलर के साथ बात कर रही थी सेरा ने का तुम्हें एक टीनेजर ने मर्डर करते होई दिखा था किलर कहता है कि वो एक प्रॉस्ट्रूट है वो पैसो के लिए कुछी बोल देगी सब मिलकर मुझे फसाने की कोशिश कर रहे है सेरा यहाँ किलर की मेंडल स्टेट ऐसेस करने के लिए आयु हुए थी उससे लगता है कि क्लर को मल्टिवर बसनेंटी डिसॉर्डर की वीदिवारी है यह इंपरं करने के लिए यहाँ वो आयु हुए थी इसके बास सेरा अपने फ्रेंड क्लिफ के साथ जो एक आर्टिस्ट है उसका एक्जिबिशन देखने क फोटोस का है सारा कहती है कुछ लोग होते हैं जो सचमुच में सब चीज़े करते हैं सारा को या अच्छा नहीं लग रहा था तो उसका फ्रेंड क्लिफ उसे ड्रिंग ओफर करता है इन दोना में बहुत यह अची सी फ्रेंड्शीप है बाते करते करते ही यह दोनों घर आ क्लिफ ने कहा जब तुम यहां मूँ हुई थी तब हम दोनों इंटिमेट हुए थे तब तो में तुम्हें फ्रेंड की तरह नहीं लगा था सारा ने डोर बन करकर इस बात को टाल दिया इसके बाद नेक सिन में किलर का लॉय सारा के बास आया हुआ था सारा ने अब तक किल को भी जजमेंट नहीं देने वाली इस किलर ने लड़कियों को मारने से पहले उनका रेप भी किया था किलर के लॉयर को लगता है कि सारा एक हुमन है तो यह बात उसके लिए शायद पसनल हो सकती है इसी वज़े से वो किलर को जादा से जादा सजा दिलवाना चाहती है वो सारा कहती है मैं तुम्हें जानती भी नहीं वो अपने आपको इंडिडियूस कराता है उसका नाम था टोनी सारा उसे इग्नोर कर देती है थोड़ी दर में वो उसे इसे शॉप में मिलता है टोनी गहता है पहचाना मेरा नाम टोनी हम में सेक्षन में मिले थे टोनी ने कहा क कि मैं यूजूली ऐसा कुछ भी करता नहीं पर इस टाउन में में नया हूँ और मुझे फ्रेंज की जरूरत है शारा कहती है तो किसी और को फ्रेंड बना लो टोनी ने कहा कि मैं अडमिट करता हूँ तुम मुझे बहुत ही ज्यादा एट्रेक्टिव लगती हो अगर तुम्ह लगता है कि मुझे तुमसे बात नहीं करनी चाहिए या मैं कोई लिमिट क्रॉस कर रहा हूँ तो वैसा मुझे बता दो मैं यहाँ से चला जाओंगा पर सारा ने ऐसा कुछ भी नहीं कहा सारा पूछती है तुम्हारे पास की वाइन की सियर की है कहता है कि 61 की सारा पूछती है क्या दुम्हें लगता है क्या एक वाइन से तुम मुझे इंप्रेस कर सकते हो टोनी ने कहा मुझे लगता है कि तुम ऐसी ओरत हो जिसे जीतना पड़ता है सारा को बात अच्छी लगी वह बाहर आकर टैक्सी लेती है तो टोनी अपनी बाइक लेकर उसके पास आया बहा सारा के पास टाइम नहीं था पर उसने अपना नंबर उसे दिया कहा कि मुझे कॉल करना सारा जब घर पर आई तो उसके फादर उसे मिलने के लिए आए हुए थे उन्हें अंदरे में देखकर वो डर गई थी सारा के अपने फादर के साथ रिलिशन्शिप अच्छे नहीं है उन्हें फादर भी नहीं बुला दिये फादर चाहते थे कि आज रात वो यहीं रूखे पर सारा उन्हें मना कर देती है फादर को एक बड़ी विमारी है तो उन्होंने कहा कि मैं ज्यादा टाइम तर जिन्दा नहीं रहूंगा हमें एक दुसरे के साथ टाइम स्पेंड करन था, सारा कहती कि मेरे पास नहीं है, नेवर कहता है मैंने तो तुम्हारी फ्रेज में देखा था, वो खुद गया और लेकर आया, सारा इस बात से सप्राइस थी, यह बहुत ही अच्छी डिटेल है, जिसे आप याद रखिए, मुवी के लास्ट में सब कुछ क्लेर होगा, एक सारा ने कहा, तुम मेरे लिए बहुत ही बुरे हो, सब कुछ सही चल रहा था, और नेक्स सेकर में मैं एक स्टेंजर के साथ ड्रिंक कर रही हूँ, इसके बाद इन दोनों ने बहुत सारी बाते किये, सारा अपने एक्स बॉइफ्रेंड के बारे में टोनी को बताती है, कहती करने की कोशिश वो टोनी के साथ कर रही है, सारा पुछती है, तुम करते क्या हो, वो गहता है कि मैं सेक्यूरिटी कंसल्टंट हो, सारा ने कहा, तुम्हारे साथ होते वक्त, मुझे बहुत ही सेफ लगता है, आगे सारा अपने बच्पन के बारे में बताती है, उसने कहा कि जब वो छोटी थी तभी उसकी मदर की कार एक्सिडन में डेथ हो गई थी उसके फादर का सेल्स का जॉब था तो हमेशा घूमते रहते थे वो अपने एंड के पास ही बड़ी हुई है ये सब बाते करकर सेरा को इंबारस लगा टोनी कहता है तुम्हें कंट्रोल में ना होना इन सब चीज़ों के बारे में बात करना ये सब सूट करता है इसके बाद इन दोनों ने एक दूसरे को किस किया और एक दूसरे की बाहों में ही सो गए सुबा होने पर एक दूसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है इसके बाद नेक सेन में सारा फेस से किलर के पास आई हुई थी वो उसे बुछती है कि लास सेशन में तुम आवाजों के बारे में बात कर रहे थे इस बार किलर ने कहा कि मुझे कोई वी आवाज ये सुनाए नहीं देती वो गहता है तुम मुझे फ्रेम करना चाहते हो तुम अपनी साइड चूज कर लो एक तो तुम मेरे साइड पर हो या मेरे खिलाफ यावर वो बहुत ही गुसा हो गया था इंडारेक्ली उसे धंकी दे रहा था आज सारा जब घर पर पहुँची तो उसके घर पर मुर्जाय हुए फुलो का गिफ्ट भेजा हुआ था इस बात से वो डिस्टब हो गई रात में सारा और तोनी फेसे मिले तोनी सारा के लिए शुटिंग का गेम खेल कर उसे जिराफ गिफ्ट देता है सारा पुछती है तुम्हारी इतनी शुटिंग अच्छी कैसी है वो गयता है कि मैं पहले पुलिस हुआ करता था सारा को बात बहुत ये सप्राइजिंग लगी ये उसने बात उससे चुपाई थी वो सारा को गयता है तुम भी शुटिंग ट्राय करो वो मना कर रही थी पर फिर भी टोनी ने उसे फोर्स किया शुटिंग करते वक्त अपने बच्छबन की याद सारा को आई अचाना से वो बेहोश हो जाती है टोनी उसे अपने घर पर लेकर गया था सुबा होने पर उसके लिए उसने टीवी बनाई सारा को टोनी के साथ होना अब अचाना से गलत लगता है उसने कहा कि अब मैं जा रही हूँ टोनी ने पहचान लिया कि उसे इंडारिकली ब्रिक अप कर रही है उस पर चिड़ गया क्यों मैं करती क्या हो हमेशा मेरे साथ पुश पुल पुश पुल खेलती रहती हो इन दोनों की फाइट होगी और सारा यहाँ से चली जाती है थोड़ी दर में सारा ने अपना माइंड चेंज कर लिया वो फिर से टोनी के पास वापस आई यह दोनों इंटिमेट हो जाते है गर अने बर सारा को एक नोट मिला न्यूस्विवर की एक पेज का यह नंबर था यह सारा देखती है तो इसमें सारा की डेट के बारे में लिखा हुआ था इन सब बातों से डिस्टर्ब हो गए उसे लगा कि किलर ही यह सब करवा रहा है जाकर वो किलर के लोरे से बात करती है वो कहती है तुम मिलकर मेरी हरास्मेंट क्यों कर रहे हो लोर कहता है इसमे मेरा कोई भी हाद नहीं है अगर किलर ने ऐसा किया होता तो उसने मुझे बता दिया होता सेरा कहती है उसे multiple personality disorder है उसने शायद एक खुद किया है पर उसे याद भी नहीं इसके बाद नेक्स डे सारा की घर पर ही टोनी आया हुआ था ये दोनों मिलकर कुकिंग करते हैं कुकिंग करते करते पहन में आग भी लग गई थी दोनों ने मिलकरे बुझाए बहुत सारा तमाशा खड़ा हुआ पर ये दोनों इस बात को एंजॉय करते हैं टोनी को सारा के साथ होना ये बहुत अच्छा लगता है अचानल से सारा को उसके फादर का कॉल आ जाता है ये क्रिसमस के वारे में उसे पूछ रहे थे सारा कहती है कि मैं आप से बात में बात करूंगी टोनी ने नोटिस किया कि अपने फादर से बात करते हैं डिस्टर हो गई थे उसने कहा कि अगर तुम चाहो तो क्रिसमस में मैं तुमारे साथ रह सकता हो तो मैं सपोर्ट करने के लिए सारा नहीं चाहती कि उसके फादर से हो मिले टोनी कोई अजीब लगता है टोनी ने घर में ही सारा के एकस बाइफरेंट की फोटो नोटिस की उसको गायब होए एक साल हो चुका है पर फे भी उसके घर में फोटो क्यों है इस बात को लेकर टोनी अफसेट हो गया सारा कहती है इस फोटो को रखना में भूल गई थी इन चोटी-चोटी बातों को लेकर तुम उसे फाइट मत करो टोनी भी इस बात को इग्नोर कर देता है अगली दिन जब सारा फेस से काम से वापस आई तो उसकी कैट को मार कर उसे गिफ्ट कर दिया गया था इस बात से वो बहुत ही ज़ादा डर गए और पुलीस के पास आती है पुलीस ओफिसर के पास बहुत सारे कैसेज थे तो उसे हेल्प नहीं करता कहता है तो एक प्राइवेट डिरिक्टिव हाइर कर लो ऐसे गैसेज में वो तुम्हें ज़ादा हेल्प कर सकते है सारा उस पर भी गुस्सा हो गए आज उसे टोनी के सारे की बहुत ज़रूरत थे उसे वो कॉल नहीं कर पाई क्योंकि वो आउट आफ टाउन था मौरिनिंग में टोनी सारा की घर पर आया तो सारा कहती है अब बात करने के लिए अच्छी टाइमिंग नहीं है उसे वहाँ से कटाना चाहती थे टोनी मानता नहीं और घर में आ जाता है घर में और अल्रेडी सारा का नेवर था गुस्सा होकर बुच्छता है कि ये क्या यहाँ कर रहा है सारा ने कल राप के बारे में उसे सब कुछ बता है वहती है कि as a friend मेरे पास आया हुआ था टोनी गुस्ता होकर नेवर को वहां से निकाल देता है पर टोनी पर अब भी trust नहीं करती उसे लगता है कि क्या टोनी नहीं उसे भीजी उसे फुलों के बारे में भी वही लग रहा था टोनी ने बात पहचान ली उसे गंफरन करता है सारा उसके बारे में इसा सोचती है तो उसे बहुत ही बुरा लगा क्याता है शायद तुम मुझे पर trust कर बाती है हर्ट होकर वहां से हो चला गया नेक्सिन में हम देखते है सारा ने प्राइवेट इन्वेस्टिकेटर हायर कर लिया है वो इसके हल्प से टोनी पर नज़र रखेगी जब नेक्स टाइम वो टोनी के साथ डेट पर आई हुई थी इस वार वो प्रॉपर शुटिंग के लिए चलते है टोनी कहता है तुम तो गन से बहुत ही डरा करते थे सारा ने कहा कि अब नीट औरूँगे सारा चाहती तो है कि टोनी पर ट्रस कर पाए तो उसे पूछती है मैं कैसे सीख सकती हूँ टोनी कहता है कि अब मैं बिना किसी डर की नीचे गिरूँगा मैंने अगर सर्शूज में ऐसा किया इसका मतलब है मैं तुम पर ट्रस करता हूँ टिक्टॉकर्स की तरह सारा को भी एक करने के लिए गयता है सारा भी उस पर पुरा ट्रस करकर नीचे गिर गई और टोनी ने उसे बचा लिया टिक्टॉकर्स की तरह आज इन्होंने अपना दिन बहुत ही अच्छे से स्पेंड किया था खुश थे तो रात में इंटिमेट हो जाते है अब टोनी फिर से अपने कुछ काम के लिए आउट आफ टाउन जा रहा था तो सारा का डिरेक्टॉ उस पर नजर रखता है उसने कहा कि मैं किसी अलग टाउन जा रहा हूँ पर वो एलबनी गया सारा का टाउन ये सब बाते डिरेक्टॉ उसे बता देता है वहाँ जाने पर टोनी एक और और उसकी बच्ची से मिला डिरेक्टॉ सारा से कहता है शाय टोनी मैरीड है इस बात से सारा बहुती जादा हर्ट हो गई नेकसे में हम देखते हैं सारा के घर में कोई इलिगली खुश गया था ये उसका नेबर नोटिस करता है और उसके पीछे हो भागा जो भी आदमी था उसने नेबर को बहुती जादा इंजूर कर दिया सारा को अभी अभी टोनी के बारे में पता चला है तो उसके घर पर वो पोच्चती है घर पर पोच्चने के बाद उसकी सारी जिज़े उसने चेक किये जिसमें उस पर एक फाइल उसे मिली इस फाइल में सारा के बारे में सब कुछ रेकॉर्ड्स थै वो किस high school में गई थी, उसकी mother के साथ क्या हुआ था, यह सब कुछ यहाद दिया गया है, सारा को फिर से flashback में याद आता है, उसकी mother की date सीडियो से नीचे गिर कर हुई थी, वो इस बात से disturb हो गई, थोड़ी देर में टोनी यहाँ पहुच गया, सारा कहती है, मुझे अचानक के screws निकर गए थे, यह कभी भी नीचे गिर सकता था, सारा बाट टफ से निकली, उसके बाद ही नीचे गिर गया, अगर बहले गिरता, तो सारा की date हो जाते, इसके बाद सारा ने पुलिस को call किया, पुलिस ने उसके neighbor के साथ भी जो हुआ, यह सो उसे बता दिया, पुलिस क को call करना चाहती थी, वो टोनी उसे रोक लेता है, टोनी ने कहा, मुझे तुमसे बात करनी है, वो उसके साथ ब्रेक अप कर लेता है, सारा कहती है, प्लीस मुझे मारो मत, वो डर गई थी, वो अपने परस के पास के, टोनी को लगा, क्यों गन निकाल रही है, तो टोनी ने अपनी गन भी निकाल लिए, सारा और भी जाधा डर गई, वो उसे पुछती है, नुई यॉक में तुमारे साथ कोन थी, टोनी कहती है, कि वो मेरी कजन है, बेनी ये सारा के एक्स बॉइफरेंड का नाम था, एक्चुली सारा के एक्स बॉइफरेंड ने टोनी को हायर किया पता करने के लिए, कि उसके ब्रेदर को हुआ क्या, टोनी कहता है, मुझे सच बता उसके साथ हुआ क्या था, सारा कहती है, हम दोनों कि वी जो भी था, ऐस व जोट था, तोनी कहता है कि बिल्कुल भी नहीं, मैं तुमसे ब़हत प्यार करता हूँ, सारा कुछ भी बात पर बिलिव नहीं करते, उसे लगता है कि उसके साथ जो भी हो रहा था, इसके पीछे टोनी ही था, टोनी कहता है चोलो में तुमें कुछ दिखाता हूँ, उसने सारा पे नज़र रखने के लिए हर जगा पर कैमेरे लगाया हुए थे, इस कैमेरे में दिखाई देता है, इस सारा क गर पर जो आया हुआ था उसके साथ जो भी हो रहा था योग खुद कर रही थे एक्चुली उसे multiple personality disorder है इसका मतलब है अचानक से उसकी personality change हो जाती है इस change के time में उसकी जो भी करती है उसे खुद को पता नहीं होता ये बात जानकर सारा बहुत ज़्यादा डिस्टब हो गए तब उसके फादर उसे विजिट करने के लिए आ गए उनके शूर्स के आवाज को सुनकर उसे अपना past याद आया एक्चुली सारा के फादर ने ही उसकी मदर को मार डाला था फिर उन्होंने सारा को गंदी थी कहा कि फादर को हेल्फ करो सारा को ट्रिगर फूल करने में हेल्फ किये पुलिस को लगा था यह सिर्फ एक एक्चिडन्ट है यह सब याद करकर सारा को चक्कर आ गई उटने बर अपनी मदर के बारे हम बात कर रही थे उसके फादर कहते है वो सिर्फ एक एक्सिडंट था सैरा कहती कि अब मुझे सब कुछ याद है तुमने ही मेरी मदर का मर्डर किया था हर रात मेरे कमरे में आकर तुम मुझे अभ्यूस किया करते थे इसी वज़े से मेरी आर्ण मुझे उसके साथ लेकर गई वो चिड गई थी तो उसने अपनी गण निकाली टोनी उसे शान रहने के लिए कहता है उसने का मैं अपनी गण ग्राउंड पर रख रहा हूँ तुम भी ऐसा ही करो टोनी ने गण रखी और सारा उसे शूट कर देती है उसकी पसिनारिटी अब चेंज हो गई थी कोई भी सबुत नहीं रखती अपने आपसे कहती है तुम्हें इसके बारे में कुछ भी याद नहीं रहेगा वो घर के बाहर के और उसके बाद उसकी नॉर्मल की पसिनारिटी फिर से उसके पास वापस आई उसे लगता है ये टोनी और उसके फाजर ने एक दुसरे को मार डाला यही बात वो पुलीस से भी कहती है पुलीस को ये सब सच लगा और उसे छोड़ देते है इसके बाद नेक्सीन में सारा मल्टिबल पसिनारिटी पर एक लेक्चर दे रही थी वो कहती कि जब भी बच्पन में बहुत बड़ा ट्रामा हो गया हो इस बात को छोटे बचे हैंडल नहीं कर पाते इससे कोग करने के लिए खोदी अलग-अलग पसिनारिटी बना लेते है यही सारा ने भी अपने साथ किया था उसे इसके बारे में पता भी नहीं है मुवी के लास्ट में अवो अपने नेवर के साथ रिलेशन्शिप में है इसी तरीके से यह मुवी हमें गेस करता हुआ छोड़ कर चली जाती है यह मुवी एक बहुत ही डिंजरस कैरेक्टर की ग्लिम्स थी मुवी में हमने देखा था इस सारा के फ्रीज में अलकॉल थी उसे पता भी नहीं था इसका रिजन यही है कि उसे मल्टिबल पस्नाइटी डिसॉर्डर है इसी पॉइंट के साथ आज का वीडियों कतम करते झाल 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 झाल